एक से ज्यादा स्ट्रक्चर हम इसलिए बना रहे हैं क्योंकि कुछ मॉलिक्यूल ऐसे होते हैं जिनकी मोस्ट ऑफ द प्रॉपर्टीज एक पर्टिकुलर या एक सिंगल स्ट्रक्चर से एक्सप्लेन नहीं हो पाती। बेंजीन में जो बॉन्ड लेंथ है वो सिंगल बॉन्ड और डबल बॉन्ड के बीच में है। जब अल्फा इफेक्ट लगता है तो एक न्यू कोवेलेंट बॉन्ड बनता है, एक एक्स्ट्रा कोवेलेंट बॉन्ड बनता है, और इस एक्स्ट्रा कोवेलेंट बॉन्ड बनने के कारण huge amount of energy release होती है। जो ज्यादा स्टेबल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होंगी हाइब्रिड में उनका कंट्रीब्यूशन ज्यादा होगा। अगर दोनों इक्वली स्टेबल है केवल उसी केस में इक्वल कंट्रीब्यूशन होता है।
हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? मैं हूं नीरज दुबे और मैं लेकर आया हूं रफ्तार सीरीज के इस लेक्चर में आपके लिए Resonance. तो यार टुडेज गोल क्या डिस्कस करने वाले हैं आज? तो आज हम डिस्कस करेंगे Resonance. तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस अमेजिंग सेशन को। अब यार पहला क्वेश्चन ये होता है कि सर Resonance है क्या, हम कैसे पहचाने कि किसी कंपाउंड में Resonance है या नहीं है। ठीक है, तो इस पूरे पार्ट, इस पूरे टॉपिक को चार पार्ट में डिवाइड कर रहा हूं। पहले एक बेसिक इंट्रोडक्शन, फिर Resonance की कंडीशन, फिर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाने के रूल्स, और फिर चेक करेंगे कि कौन से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कम स्टेबल हैं और कौन से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डेफिनेशन के साथ। फर्स्ट ऑफ ऑल Resonance है क्या? तो देखिए, अगर कोई ऐसा मॉलिक्यूल है जिसके एक से ज्यादा वैलिड स्ट्रक्चर लिखे जा सकते हैं तो उन स्ट्रक्चर्स को हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कहते हैं और इस फिनोमिना को Resonance कहते हैं। तो लिखिए definition, if more than one valid structures can be written can be written for a molecule, these are called these are called resonating structure, resonating structure, and this phenomena is called resonance. एक से ज्यादा अगर हम वैलिड स्ट्रक्चर लिख पाएंगे तो एक से ज्यादा वैलिड स्ट्रक्चर का लिखा जाना ही Resonance है। फिर अगला सवाल उठता है कि सर एक से ज्यादा स्ट्रक्चर लिख क्यों रहे हैं, एक ही स्ट्रक्चर क्यों नहीं लिख लेते? क्योंकि अभी तक तो हम बहुत सारे मॉलिक्यूल ऐसे देखते थे जिनका सिर्फ एक स्ट्रक्चर पॉसिबल है, यहां पर एक से ज्यादा स्ट्रक्चर क्यों बन रहे हैं? तो ध्यान रखिएगा, एक से ज्यादा स्ट्रक्चर हम इसलिए बना रहे हैं क्योंकि कुछ मॉलिक्यूल ऐसे होते हैं जिनकी मोस्ट ऑफ द प्रॉपर्टीज एक पर्टिकुलर या एक सिंगल स्ट्रक्चर से एक्सप्लेन नहीं हो पाती, तो फिर हमें एक से ज्यादा स्ट्रक्चर की जरूरत पड़ती है। तो लिखिए, दूसरा पॉइंट नोट कीजिए, if all the properties, if all the properties of molecule cannot be, cannot be explained on the basis of single Lewis structure, then more than one structures are required. ध्यान दीजिएगा, अगर एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर से most of the properties explain नहीं हो पाती तो ऐसे केस में हमें एक से ज्यादा स्ट्रक्चर बनाने पड़ते हैं। जैसे एक एग्जांपल से समझते हैं, जैसे देखिए आप सबने <coughs> बेंजीन देखा होगा यार। अब बेंजीन में देखिए तीन पाई बॉन्ड हैं और तीन सिग्मा बॉन्ड है, है ना। यहाँ पे तीन, ये तीन पाई बॉन्ड है, है ना। और ये वाले कार्बन कार्बन में देखें तो यहाँ पे ये सिग्मा बॉन्ड और यहाँ पे एक सिग्मा और एक पाई। अब देखिए तीन डबल बॉन्ड, तीन डबल बॉन्ड और तीन कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड। अब अगर कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की हम बॉन्ड लेंथ देखें तो कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ 1.53 एंगस्ट्रॉन है। और अगर कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड की, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ देखें तो ये अप्रोक्सीमेट 1.34 एंगस्ट्रॉन है। इसका मतलब तो ये हुआ कि बेंजीन में तीन बॉन्ड ऐसे हैं जो बड़े हैं और तीन बॉन्ड ऐसे हैं जो छोटे हैं। तो फिर बेंजीन का ऐसा स्ट्रक्चर ना बना करके हमें बेंजीन कुछ ऐसा बनाना चाहिए था जिसमें तीन बॉन्ड छोटे बनाते और तीन बॉन्ड बड़े। बट क्या आपने कभी ऐसा बेंजीन बना हुआ देखा है? बिल्कुल नहीं सर।
ऐसा इसलिए है क्योंकि बेंजीन में एक्चुअली ऐसा है नहीं कि तीन बॉन्ड डबल हों और तीन सिंगल हों। बेंजीन में बॉन्ड, बेंजीन में बॉन्ड लेंथ ना कार्बन, अ, 1.53 है ना 1.34 है। बेंजीन में जो बॉन्ड लेंथ है 1.39 एंगस्ट्रॉम है। इसका मतलब ये हुआ कि बेंजीन में जो बॉन्ड लेंथ है वो सिंगल बॉन्ड और डबल बॉन्ड के बीच में है। सिंगल बॉन्ड के कंपैरिजन में थोड़ी सी कम और डबल बॉन्ड के कंपैरिजन में ज्यादा, क्योंकि बेंजीन में डबल बॉन्ड की पोजीशन फिक्स नहीं है, बल्कि हम ऐसा स्ट्रक्चर भी बना सकते हैं और अगर इन इलेक्ट्रॉन्स को घुमा दें तो हम ऐसा स्ट्रक्चर भी बना सकते हैं। ये तो बेंजीन एक्चुअली ना इसके जैसा है ना इसके जैसा है, बल्कि थोड़ा थोड़ा सा दोनों के जैसा है। तो ये तो हमने सोचा था कि बेंजीन ऐसा होना चाहिए, हमने सोचा था कि बेंजीन में तीन सिंगल और तीन डबल है, बट एक्चुअल में बेंजीन में हर बॉन्ड में सिंगल बॉन्ड भी कैरेक्टर है, हर बॉन्ड में डबल बॉन्ड भी कैरेक्टर है। बेंजीन में जो बॉन्ड लेंथ है ना तो 1.34 है ना 1.53, ये 1.39 एंगस्ट्रॉम है। उसका रीजन ये है कि हमने सोचा था बेंजीन ऐसा होना चाहिए, जो हमने सोचा था इनको हम कहते हैं इमेजिनरी स्ट्रक्चर। ये इमेजिनरी स्ट्रक्चर है, ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, लेकिन जो रियल में मॉलिक्यूल है उसमें हर बॉन्ड में सिंगल और हर बॉन्ड में डबल बॉन्ड कैरेक्टर है। तो जो रियल मॉलिक्यूल है वो दोनों के हाइब्रिड जैसा दिखता है। अगर इसके, इसको उठा के इसके ऊपर रख दें तो जो दिखेगा वो Resonance हाइब्रिड हो जाएगा। तो ये हाइब्रिड है। नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं। अब जरा देखिए, अगर हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की बात करें तो जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं वो इमेजिनरी हैं, तो बस जो पॉइंट्स अभी देखे उन्हीं पॉइंट्स को लिख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, resonating structures, resonating structures are imaginary structure, resonating structures are imaginary, जबकि Resonance हाइब्रिड जो है वो रियल है। Resonance hybrid is real. Resonating structure imaginary है, Resonance हाइब्रिड जो है वो रियल है। अब देखिए, अगर हम देखें तो Resonance हाइब्रिड थोड़ा थोड़ा सा हर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जैसा दिखता है। Every resonating structure contribute to resonance hybrid. अब जो ज्यादा स्टेबल होगा उसका हाइब्रिड में कंट्रीब्यूशन ज्यादा होगा, और अगर दोनों इक्वली स्टेबल हैं तो दोनों का कंट्रीब्यूशन भी इक्वल होगा। तो नेक्स्ट पॉइंट लिख सकते हैं, every resonating structure, every resonating structure contribute, contribute to resonance hybrid. हर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का हाइब्रिड में कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन होगा। Every resonating structure contribute to resonance hybrid, और जो ज्यादा स्टेबल है उसका कंट्रीब्यूशन भी ज्यादा होगा। तो next point, more stable, more stable resonating structure, more stable resonating structure contribute more. जितना ज्यादा स्टेबल उतना ज्यादा हाइब्रिड में कंट्रीब्यूशन। जो ज्यादा स्टेबल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होगा उसका Resonance हाइब्रिड में कंट्रीब्यूशन भी ज्यादा होगा। अब देखिए, अगर हम डिफरेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की बात करें और Resonance हाइब्रिड की बात करें तो हाइब्रिड की एनर्जी मिनिमम होती है, हाइब्रिड सबसे ज्यादा स्टेबल होता है। तो अगर एक मॉलिक्यूल है उसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कितने भी हो सकते हैं, हाइब्रिड हमेशा एक ही बनेगा, और जो हाइब्रिड बनेगा उसकी एनर्जी मिनिमम होगी, स्टेबिलिटी मैक्सिमम होगी। तो नेक्स्ट पॉइंट लिख सकते हैं, resonance hybrid is having maximum, maximum stability and minimum energy. जितने भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे उनमें से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स के साथ अगर आप हाइब्रिड को काम कंपेयर करेंगे तो हाइब्रिड की स्टेबिलिटी हमेशा सबसे ज्यादा होगी। हाँ, यह अलग बात है कि जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बने हैं उनमें से कोई रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कम स्टेबल होगा, कोई ज्यादा स्टेबल होगा, और हो सकता है ऐसा भी हो जाए कि जितने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन रहे हैं वो इक्वली स्टेबल हो जाएं। जैसे बेंजीन के दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आइडेंटिकल हैं तो उनकी स्टेबिलिटी भी आइडेंटिकल होगी। अगर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर डिफरेंट बन रहे हैं तो उनकी स्टेबिलिटी भी डिफरेंट हो सकती है। नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं।
नेक्स्ट देखिए Resonance Energy. अब देखिए Resonance Energy क्या है। जब मॉलिक्यूल में Resonance होता है तो कुछ एनर्जी रिलीज होती है। Resonance के कारण जो एनर्जी रिलीज होती है उसको हम Resonance Energy कहते हैं। मॉलिक्यूल की Resonance Energy जितनी ज्यादा होगी मॉलिक्यूल उतना ज्यादा स्टेबल होगा। तो नेक्स्ट डेफिनेशन लिख सकते हैं Resonance Energy की, energy released, energy released during Resonance. अब देखो Resonance के कारण जो एनर्जी रिलीज हो रही है उसको हम कहेंगे Resonance Energy. अब अगर Resonance के कारण एनर्जी रिलीज होती है तो अगर मॉलिक्यूल में Resonance होगा एनर्जी रिलीज हो जाएगी। अगर कोई मॉलिक्यूल अपनी एनर्जी रिलीज करेगा तो मॉलिक्यूल स्टेबल हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि Resonance स्टेबलाइजिंग फिनोमिना है। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, Resonance is stabilizing phenomena. अगर मॉलिक्यूल में Resonance हो रहा है तो मॉलिक्यूल स्टेबलाइज हो जाएगा। ठीक है, अब क्वेश्चन ये है कि सर Resonance Energy निकालें कैसे, ठीक है ना, कैसे पता चलेगा कि किस मॉलिक्यूल की Resonance Energy ज्यादा है। एक बात तो बिल्कुल क्लियर है, stability is directly proportional to Resonance. ज्यादा Resonance तो मॉलिक्यूल की एनर्जी ज्यादा। ठीक है, अब क्वेश्चन है कि सर Resonance Energy निकाले कैसे। तो देखिए अगर हमारे पास मान लो कुछ मॉलिक्यूल हैं, बेंजीन मॉलिक्यूल ले लेते हैं और बेंजीन के अगर हम डिफरेंट स्ट्रक्चर्स बनाते हैं, ठीक है ना। अब देखो एक तो हो सकता है हाइब्रिड, और अगर हाइब्रिड देखें, यहां पे हम बना रहे हैं एनर्जी, एनर्जी कंपेयर कर रहे हैं, तो ये तो पता ही है कि हाइब्रिड की एनर्जी, हाइब्रिड की एनर्जी मिनिमम होगी और हाइब्रिड की स्टेबिलिटी मैक्सिमम होगी। अगर Resonance हाइब्रिड और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, Resonance हाइब्रिड और जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं, हाइब्रिड और जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं, जैसे ये बेंजीन का एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर और ये बेंजीन का दूसरा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। अब देखिए अगर हम हाइब्रिड, हाइब्रिड ये हो गया energy of resonance hybrid, energy of resonance hybrid, और ये हो गई एनर्जी ऑफ, अब देखिए बेंजीन के बहुत सारे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन सकते हैं, लेकिन जब हमें Resonance Energy निकालनी है तो Resonance Energy हाइब्रिड और मोस्ट जो स्टेबल बना है उनके बीच का जो गैप है उसको हम Resonance Energy कहते हैं। और जो मोस्ट स्टेबल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं, बेंजीन की ये दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं जो हाईली स्टेबल हैं। ध्यान रखिएगा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स को हम डबल हेडेड एरो से बनाते हैं, ये दोनों हाईली स्टेबल हैं, तो हाइब्रिड और मोस्ट स्टेबल, हाइब्रिड तो सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, पर हाइब्रिड के बाद जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में से मोस्ट स्टेबल है उनके बीच के गैप को हम कहते हैं Resonance Energy. ये है Resonance Energy. हाइब्रिड और मोस्ट स्टेबल के बीच का जो गैप है उसको हम कहेंगे Resonance Energy. तो अब देखिए, अब देखिए हम क्या लिख सकते हैं Resonance Energy के Resonance Energy क्या लिख सकते हैं, इसको नोट कीजिए, फिर Resonance Energy की डेफिनेशन लिखवाता हूं। Resonance Energy की डेफिनेशन लिख सकते हैं। Resonance Energy क्या है? Energy of resonance hybrid minus energy of most contributing resonating structure. ठीक है, लिख सकते हैं it is difference in energy between between Energy of between energy of resonance, resonance hybrid and most stable resonating structure. ठीक है, तो Resonance हाइब्रिड और मोस्ट स्टेबल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर के बीच का जो एनर्जी गैप है उसको हम कहते हैं Resonance Energy. ठीक है, अब देखिए कितने पॉइंट हो गए थे यार, टोटल तीन पॉइंट, तो ये नेक्स्ट पॉइंट फोर फाइव। अब एक बात देखिए, एक बात समझिए, हाइब्रिड की एनर्जी है कम, Resonance हाइब्रिड की एनर्जी कम, और जो मोस्ट स्टेबल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, क्योंकि हाइब्रिड की एनर्जी तो हमेशा मिनिमम होती है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की एनर्जी तो हाइब्रिड के कंपैरिजन में ज्यादा ही होगी। अब देखो इसकी एनर्जी कम है, इसकी एनर्जी ज्यादा है, और कम में से ज्यादा को घटाओगे तो वैल्यू निगेटिव आएगी, इसलिए Resonance Energy की वैल्यू ऑलवेज निगेटिव होती है। तो नेक्स्ट पॉइंट लिख लीजिएगा, Resonance energy is always, resonance energy is always negative. और यहां पर जो नेगेटिव साइन है वो ये बता रहा है कि ड्यूरिंग Resonance Energy रिलीज हो रही है। तो नेक्स्ट पॉइंट लिख लीजिएगा, negative sign, negative sign represent energy is being, energy is being released. तो नोट कीजिए पॉइंट, फिर आगे चलते हैं। चलिए तो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट कुछ क्वेश्चंस करके देखते हैं Resonance पर बेस्ड। जो टॉपिक अभी पढ़ा इसी टॉपिक पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस करते हैं। जैसे Resonance Energy, तो क्या है Resonance Energy? The potential energy difference between resonance hybrid and most stable resonating structure. Yes, resonance hybrid और जो मोस्ट स्टेबल या मोस्ट कंट्रीब्यूटिंग रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है उसके बीच का पोटेंशियल एनर्जी डिफरेंस या जो एनर्जी डिफरेंस है उसी को हम कहते हैं resonance hybrid. So correct answer is, that is called resonance energy. So correct answer is A.
नेक्स्ट देखिए, which of the following statement is incorrect? The energy of resonance hybrid is always less than that of any resonating structure. बिल्कुल सही है, हाइब्रिड की एनर्जी हमेशा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स की एनर्जी से कम होगी, तो ये स्टेटमेंट सही है। The resonance energy is the difference between enthalpy of formation of the molecule and the resonating structure having maximum energy. Maximum energy नहीं, मिनिमम एनर्जी होता है, तो ये गलत है। The resonance structure are hypothetical structure and they do not have represent any real molecule. तो यस, जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है वो हाइपोथेटिकल है और हर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का हाइब्रिड में कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन है। कोई भी एक particular resonating structure real molecule को रिप्रेजेंट नहीं करता। तो yes, this statement is correct. In delocalized structure of benzene the pi electron cloud is spread equally above and below the plane molecule. जब Resonance होता है तो इलेक्ट्रॉन सभी बॉन्ड्स में above the plane and below the plane benzene में इक्वली डिस्पर्स होते हैं, तो D answer is also correct, B incorrect है और इसीलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। अब देखिए, हमने देखा Resonance क्या है, हमने देखा Resonance Energy क्या है। अब अगला क्वेश्चन ये होता है कि सर हमें कैसे पता चलेगा किसी मॉलिक्यूल को देखकर कि इस मॉलिक्यूल में Resonance है या नहीं। तो कुछ पर्टिकुलर कंडीशंस हैं, अगर कोई मॉलिक्यूल इन कंडीशंस को फॉलो करता है तो फिर उस मॉलिक्यूल में Resonance होगा। क्या कंडीशन है देखिए, दो कंडीशन है। पहली कंडीशन है मॉलिक्यूल में कॉन्जुगेशन होना चाहिए, दूसरा मॉलिक्यूल प्लेनर होना चाहिए। तो पहली कंडीशन है कॉन्जुगेशन और दूसरी कंडीशन है प्लेनरिटी। अब प्लेनरिटी का मतलब यह है जितने भी पूरा का पूरा मॉलिक्यूल प्लेनर है बहुत अच्छी बात है, हो सकता है मॉलिक्यूल का एक पार्ट हो जिसमें Resonance हो रहा हो, तो जिस जितना मॉलिक्यूल का एटम, मॉलिक्यूल का उतना पार्ट जिसमें Resonance हो रहा है वो पार्ट सेम प्लेनर में होना चाहिए। या हम और फाइन लैंग्वेज में ऐसा कह सकते हैं कि जितने एटम्स Resonance में पार्टिसिपेट कर रहे हो वो एटम सेम प्लेन में हो। अब यार एटम के इलेक्ट्रॉन Resonance में पार्टिसिपेट करते हैं और इलेक्ट्रॉन होते हैं ऑर्बिटल में, तो परफेक्ट वर्ड ये होगा orbitals participating in resonance must be present on same plane. तो प्लेनरिटी का मतलब यहां पर है orbitals participating in resonance must be present, must be present on same plane. जितने एटम Resonance में पार्टिसिपेट कर रहे हो वो एटम सेम प्लेन में हो, और एटम्स की भी वो ऑर्बिटल जो Resonance में पार्टिसिपेट कर रही हैं वो ऑर्बिटल सेम प्लेन में हो। सर पता कैसे चलेगा कि कौन सा मॉलिक्यूल प्लेनर है कौन सा प्लेनर नहीं है? तो प्लेनरिटी की बिल्कुल सिंपल सी कंडीशन है, अगर मॉलिक्यूल sp2 hybridised है, ये कोई एटम sp2 hybridised atom से डायरेक्टली अटैच्ड है, तो फिर वो एटम Resonance में पार्टिसिपेट करेगा। ठीक है, अब चलिए कॉन्जुगेशन कैसे देख सकते हैं। तो कॉन्जुगेशन पांच टाइप का कॉन्जुगेशन होता है मॉलिक्यूल में। इनमें से कोई भी कंडीशन अगर सेटिस्फाइड हो रही है तो हम कहेंगे मॉलिक्यूल में Resonance है। फर्स्ट है एलाइलिक कॉन्जुगेशन। एलाइलिक कॉन्जुगेशन क्या होता है? एलाइलिक कॉन्जुगेशन देखिए, अगर कहीं पर भी तीन एटम हैं, एक्स वाई जेड, ये तीन एटम हैं, एक्स के ऊपर स्टार है, फिर सिग्मा बॉन्ड, फिर पाई बॉन्ड, तो जहां कहीं पर भी ऐसा होगा कि पाई बॉन्ड, सिग्मा बॉन्ड और ये स्टार, वहां पर Resonance होगा। अब जब Resonance होगा तो अगली बार जो नया स्ट्रक्चर बनेगा तो ये पाई बॉन्ड एक्स और वाई के बीच में आ जाएगा, X double bond Y Z star, अब ये पाई सिग्मा स्टार। जहां कहीं पर भी पाई सिग्मा स्टार आएगा हम कहेंगे कॉन्जुगेशन है, और जहां कॉन्जुगेशन होगा वहां Resonance होगा। सर स्टार का मतलब क्या हो सकता है? तो स्टार का मतलब यहां पे कुछ भी हो सकता है, पॉजिटिव चार्ज हो सकता है, पाई सिग्मा पॉजिटिव चार्ज तो कॉन्जुगेशन है, Resonance होगा, pi sigma negative charge conjugation है, Resonance होगा, pi sigma lone pair electron है, positive charge negative charge lone pair, pi sigma free electron या पाई सिग्मा वैकेंट ऑर्बिटल, इनमें से कोई भी कंडीशन सेटिस्फाइड होती है तो हम कहेंगे मॉलिक्यूल में कॉन्जुगेशन है, और जहां कॉन्जुगेशन है वहां Resonance है। ठीक है, तो चलिए बनाकर देखते हैं। फर्स्ट केस आपको बताना है इस मॉलिक्यूल में कॉन्जुगेशन है या नहीं, इसमें Resonance होगा या नहीं। C H two double bond C H, C H two positive. अब देखिए जरा, पाई सिग्मा स्टार, और इस बार स्टार की जगह है positive charge, pi sigma positive, conjugation है, और अगर कॉन्जुगेशन है तो Resonance होगा। अगर मॉलिक्यूल में Resonance है तो इसका एक नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा।
कैसे बनाएंगे तो ध्यान दीजिएगा, जब नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा तो जो पॉजिटिव चार्ज यहां पर था वो इस पर आ जाएगा, C H double bond C H two, ये ऐसा बन गया। अब देखिए इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट हाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से लो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की ओर होता है। पॉजिटिव चार्ज का मतलब है low electron density, pi bond मतलब हाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, तो high electron density to low electron density, ये बन गया। यहां पर देखिए ये दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आइडेंटिकल हैं क्योंकि सेम चार्ज सेम एटम पर है, तो ऐसे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आइडेंटिकल होंगे। ये दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इक्वली स्टेबल होंगे। और बना लेते हैं और देखते हैं, जैसे C H two double bond C H C H two negative, क्या इस मॉलिक्यूल में भी Resonance है? तो देखिए जरा, इस बार Resonance कंडीशन सेटिस्फाइड हो रही है, pi sigma negative, yes conjugation है, और अगर कॉन्जुगेशन है तो Resonance होगा, और Resonance होगा तो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा। अब यहां पर है नेगेटिव चार्ज, यहां पर पाई बॉन्ड, नेगेटिव चार्ज मतलब हाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, तो इलेक्ट्रॉन हाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से लो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की ओर मूव करेंगे। और अगर इस तरह से इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं तो देखिए नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कैसा बनेगा। अब निगेटिव चार्ज आ जाएगा सी एच टू पर, C H two negative, C H double bond C H two, same charge same atom पर है, तो ये दो आइडेंटिकल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन जाएंगे। नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं। चलिए और एग्जांपल लेते हैं। C H two double bond C H O negative, अब यहां पर पाई सिग्मा स्टार, स्टार में नेगेटिव चार्ज, तो ये बन जाएगा C H two negative C H double bond O. अब इस बार same atom same charge different atom पर है, एक बार ऑक्सीजन पर एक बार कार्बन पर, तो ये आइडेंटिकल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं है। इसलिए रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आइडेंटिकल भी हो सकते हैं, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर डिफरेंट भी हो सकते हैं। ठीक है, चलिए और एग्जांपल देखते हैं, और एग्जांपल देखते हैं Resonance के। जैसे C H two double bond C H O H, क्या इस मॉलिक्यूल में Resonance है? बिल्कुल, देखिए पाई सिग्मा और स्टार की जगह है लोन पेयर, तो pi sigma lone pair, again yes molecule में कॉन्जुगेशन है, और अगर कॉन्जुगेशन है तो Resonance होगा, और Resonance होगा तो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा C H two negative C H double bond O H, oxygen पे पॉजिटिव चार्ज और एक लोन पेयर ये।
ठीक है। So all these are condition of conjugation. आप कहीं पर भी पाई सिग्मा पॉजिटिव देखिए, पाई सिग्मा नेगेटिव देखिए, pi sigma lone pair. In fact अगर पाई बॉन्ड, सिग्मा बॉन्ड और फ्री इलेक्ट्रॉन है, फ्री इलेक्ट्रॉन क्या है? जहां पर एक वैलेंसी फ्री है, बॉन्ड टूटने से बना है। तो अब देखिए यहां पर कैसा होगा, एक बॉन्ड टूटा, ये इलेक्ट्रॉन इधर और ये इलेक्ट्रॉन इधर। तो अब जो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना है वो कैसा बना, सी एच टू पर valency free C H C H two, इस कार्बन पर ऑलरेडी एक वैलेंसी फ्री थी, बॉन्ड टूटने से यहां पर भी एक वैलेंसी फ्री हुई, ये इलेक्ट्रॉन इस तरह से, तो जो स्टार इस कार्बन पर था वो इस कार्बन पर आ गया। अब देखिए तीन एटम लेना है, आप चाहें तो तीनों एटम सेम भी ले सकते हैं, एक्स वाई जेड तीन एटम चाहिए, तीनों एटम सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं, दो सेम और एक भी डिफरेंट हो सकते हैं, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और देखिए C H two double bond C H, और अगर यहां पर बी एच टू है, बोरॉन है। अब देखिए बोरॉन के पास वैकेंट ऑर्बिटल है, तो now this is the condition of pi sigma vacant orbital. अब ये इलेक्ट्रॉन इधर मूव करेगा और अगर ये इलेक्ट्रॉन इधर मूव करता है तो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा C H two positive C H double bond B H two boron पर नेगेटिव, ठीक है ना। तो जहां कहीं पर भी ऐसी कंडीशन है, pi sigma positive, pi sigma negative, pi sigma lone pair, pi sigma free electron, ठीक है ना, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, एटम सेम है डिफरेंट है। जैसे यहां पर देखिए, क्या इस मॉलिक्यूल में Resonance है, तो ध्यान दीजिए डबल बॉन्ड हो या ट्रिपल बॉन्ड हो, पाई बॉन्ड तो यहां पर भी है, तो पाई सिग्मा और निगेटिव चार्ज, यस कॉन्जुगेशन है, और अगर कॉन्जुगेशन है तो Resonance होगा, और Resonance होगा तो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना C H two double bond C double bond N और एन पर आ गया नेगेटिव चार्ज। नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं। अब कुछ और कंडीशंस देखते हैं। केस वन था एलाइलिक कॉन्जुगेशन। केस वन जो हमने देखा, ये केस कौन सा है? केस वन एलाइलिक कॉन्जुगेशन। और देखिए कहां पर Resonance हो सकता है। केस टू, अगर कहीं पर भी पाई सिग्मा पाई कॉन्जुगेशन है तो वहां पर भी Resonance होगा। जैसे X double bond Y Z double bond A, अगर कहीं पर पाई सिग्मा पाई कॉन्जुगेशन है, पाई सिग्मा पाई कॉन्जुगेशन है, वहां पर भी Resonance होगा। जैसे यहां पर देखिए एक केस क्या हो सकता है इसका, जब एक्स वाई जेड ए, जब चारों एटम सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले हों। अगर सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले एटम हैं तो इनके बीच में कोई भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस नहीं है, बॉन्ड नॉन पोलर होगा। तो ये केस हो गया non polar, non polar pi sigma pi conjugation. एक केस क्या हो सकता है, non polar pi sigma pi conjugation, जैसे C H two double bond C H, C H double bond C H two, सारे एटम्स सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले हैं। अगर यहां पर कॉन्जुगेशन होता है तो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, C H two positive, C H double bond C H और सी एच टू निगेटिव। ये non polar pi sigma pi है। केस टू हो सकता है polar pi sigma pi conjugation, polar pi sigma pi conjugation. अगर सारे एटम, अगर एटम्स के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में डिफरेंस है तो जो कॉन्जुगेशन है वो non polar pi sigma pi conjugation है। अ, मतलब अ, अगर सारे एटम सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले हैं तो नॉन पोलर, और अगर डिफरेंट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले हैं जैसे C H two double bond C H, C H double bond O. अब यहां पर भी देखिए पाई सिग्मा पाई कॉन्जुगेशन है, लेकिन डिफरेंट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले हैं, तो अब यहां पर बॉन्ड पोलर होगा, जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन है उस पर पार्शियल नेगेटिव और इस कार्बन पर पार्शियल पॉजिटिव। अब देखिए सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाले, अगर non polar pi sigma pi conjugation है तो इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग दोनों डायरेक्शन में हो सकती है, इधर भी मूव कर सकता है और इधर भी मूव कर सकता है। और अगर इस डायरेक्शन में मूवमेंट होता तो जो नया स्ट्रक्चर बनता वो C H two negative, C H double bond C H और सी एच टू पॉजिटिव ऐसा बनता। अगर polar pi sigma pi conjugation है तो अब देखिए इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग, ये वाला इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा, ये वाला इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा। अब जो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा इस सी एच टू पर positive C H double bond C H O negative. अब ध्यान ये रखना है कि अगर पोलर पाई सिग्मा पाई है तो इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग हमेशा टुवर्ड मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम कराना है, तो ऐसी शिफ्टिंग तो हम करा सकते हैं, लेकिन कभी भी ऐसी शिफ्टिंग नहीं कराना है, because electron will move towards more electronegative atom. तो यहां पर एक पॉइंट लिख लीजिए, In polar pi sigma pi conjugation, in polar pi sigma pi conjugation, electrons, electrons moves towards, moves towards more electronegative, more electronegative atom. चलिए नोट कीजिए इसे, फिर आगे चलते हैं। अब ये दो कंडीशन हो गई, केस थ्री, और कहां पर कॉन्जुगेशन हो सकता है? तो अगर कहीं पर सिर्फ पोलर पाई बॉन्ड है, अगर कहीं पर सिर्फ पोलर पाई बॉन्ड है तो पोलर पाई बॉन्ड के केस में भी कॉन्जुगेशन हो सकता है। देखिए कैसे, अगर कोई भी दो एटम है एक्स डबल बॉन्ड वाई और इनमें से कोई भी एक ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, जैसे Y more electronegative than X, अगर Y की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी X से ज्यादा है तो अब इस केस में इलेक्ट्रॉन मूव करेंगे, मूव करेंगे टुवर्ड्स मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम। तो अब यहां पर अगर हम Resonance करते हैं तो एक नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा जिसमें X पर पॉजिटिव और Y पर निगेटिव होगा। जैसे अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए क्या फॉर्मेल्डिहाइड मॉलिक्यूल इसमें Resonance है, तो यस, यहां पर देखिए ये इलेक्ट्रॉन यहां मूव करता है तो नया resonating structure CO negative carbon positive ये बन जाएगा। जैसे H C triple bond N है, क्या इस मॉलिक्यूल में Resonance है? यस। कैसे? H C double bond N, nitrogen पर नेगेटिव, कार्बन पर पॉजिटिव। ठीक है, तो अगर पोलर पाई बॉन्ड है तो भी मॉलिक्यूल में कॉन्जुगेशन होगा। तीन कंडीशन हो गई, pi sigma positive, pi sigma negative, pi sigma lone pair, pi sigma free electron, pi sigma vacant orbital, pi sigma pi. और एक देखा हमने कि अगर पोलर पाई बॉन्ड है तो भी मॉलिक्यूल में कॉन्जुगेशन होगा। नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं केस फोर। केस फोर, अब देखिए, अगर कोई ऐसा मॉलिक्यूल है जिसमें दो एटम हैं, एक एक्स है और एक वाई है, एक एटम के पास पॉजिटिव चार्ज है और दूसरे एटम के पास जैसा नेगेटिव चार्ज था, नेगेटिव चार्ज लोन पेयर जैसे होते हैं, तो अगर एक्स पे पॉजिटिव चार्ज, वाई के पास लोन पेयर, तो यहां पर भी कॉन्जुगेशन होगा। और अगर यहां पर कॉन्जुगेशन है, नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कैसा बनेगा, ये इलेक्ट्रॉन यहां जाएगा, X double bond Y, Y ने इलेक्ट्रॉन दिया, इस पर आ गया पॉजिटिव चार्ज, ये बन गया। और देखिए C H two O H, carbon पर पॉजिटिव, ऑक्सीजन पर लोन पेयर, क्या इस मॉलिक्यूल में कॉन्जुगेशन है? यस, पॉजिटिव चार्ज के बगल में लोन पेयर, कॉन्जुगेशन है, कॉन्जुगेशन है तो Resonance होगा, Resonance होगा तो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा, ये बन जाएगा C H two double bond O H, oxygen पे पॉजिटिव और एक लोन पेयर। और एग्जांपल देखिए जरा, जैसे अगर हमारे पास ये मॉलिक्यूल है, क्या इस मॉलिक्यूल में कॉन्जुगेशन है, क्या इस मॉलिक्यूल में Resonance है? यस, पॉजिटिव के बगल में लोन पेयर, कॉन्जुगेशन है, Resonance होगा, ये इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा और ये इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा, तो देखिए नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कैसा बनेगा, ये एन एच और नाइट्रोजन ने इलेक्ट्रॉन दिया है तो नाइट्रोजन पे आ गया पॉजिटिव चार्ज। अच्छा, ये जो पर्टिकुलर Resonance है, इसी Resonance का हम एक और नाम लिखते हैं, ये अल्फा इफेक्ट है। पहले भी इसके बारे में हमने डिस्कस किया था। और जो अल्फा इफेक्ट है ये पूरी ऑर्गेनिक Chemistry का मोस्ट स्टेबलाइजिंग इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट है। क्या रीजन है ये मोस्ट स्टेबलाइजिंग इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट है? क्योंकि जब अल्फा इफेक्ट लगता है तो एक न्यू कोवेलेंट बॉन्ड बनता है, एक एक्स्ट्रा कोवेलेंट बॉन्ड बनता है, और इस एक्स्ट्रा कोवेलेंट बॉन्ड बनने के कारण huge amount of energy release होती है। इसलिए जहां कहीं पर भी अल्फा इफेक्ट लगेगा ये मोस्ट स्टेबलाइजिंग इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट है। चलिए एक और केस हो सकता है, केस फाइव, और कहां पर Resonance हो सकता है? तो देखिए अगर दो एटम हैं एक्स और वाई, अगर एक एटम पर निगेटिव चार्ज है और दूसरे एटम पर वैकेंट ऑर्बिटल है, now this is again condition of conjugation. एक एटम पर वैकेंट ऑर्बिटल, दूसरे पर नेगेटिव चार्ज, यहां पर अगर कॉन्जुगेशन होगा तो देखो अब कैसे Resonance होगा। इसके पास vacant orbital, vacant orbital are similar to positive charge, negative charge are similar to lone pair, ये इधर मूव करेगा, X double one Y, Y ने इलेक्ट्रॉन दिया है, जो इलेक्ट्रॉन देगा वो न्यूट्रल, जो लेगा वो निगेटिव चार्ज, ये बन गया। अब देखिए, अब जरा देखिए, एग्जाम्पल लेकर समझते हैं, जैसे C H two negative C L, क्या इस मॉलिक्यूल में कॉन्जुगेशन है? क्या इस मॉलिक्यूल में Resonance होगा? बिल्कुल होगा, क्योंकि यहां पर क्लोरीन के पास वैकेंट ऑर्बिटल हैं। जो भी थर्ड पीरियड ऑनवर्ड्स एलिमेंट होते हैं, चाहे फास्फोरस हो, सल्फर हो, क्लोरीन हो, इन सभी के पास vacant orbital, vacant d orbital तो है, तो ये C H two double bond C L, chlorine पर नेगेटिव चार्ज। इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए क्वेश्चन होता है कि अगर हमारे पास C C L three negative है और सी एफ थ्री निगेटिव है, इन दोनों में ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा? तो अब देखिए सी सी एल थ्री निगेटिव में यहां पे वैकेंट ऑर्बिटल है, अगर यही वैकेंट ऑर्बिटल, अगर यही वैकेंट ऑर्बिटल डी सबसेल का है, तो फिर हम इसी टाइप के Resonance को, इसी टाइप के Resonance को ही हम एक और नाम देते हैं, इसको कहते हैं डी ऑर्बिटल Resonance. और जिसको मैं ऑर्गेनिक में डी ऑर्बिटल Resonance कह रहा हूं, इसी को इनऑर्गेनिक Chemistry में कई बार बैक बॉन्डिंग भी कहते हैं, बैक बॉन्डिंग या इसी को डी ऑर्बिटल Resonance. तो क्लोरीन के पास वैकेंट ऑर्बिटल है, वैकेंट ऑर्बिटल है डी ऑर्बिटल, तो यहां डी ऑर्बिटल Resonance होगा, जबकि यहां पर केवल माइनस आई लगेगा। Resonance इंडक्टिव के कंपैरिजन में स्ट्रॉन्गर इफेक्ट होता है और इसलिए Resonance होने के कारण C C L three negative C F three negative से ज्यादा स्टेबल होगा। नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं। इफेक्ट में, ठीक है, तो कुछ क्वेश्चंस करते हैं। Resonance effect involve delocalization of pi electron along a conjugated system, बिल्कुल सही है, डीलोकलाइजेशन ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन होता है, delocalization of lone pair along a conjugated, बिल्कुल सही है, पाई बॉन्ड या लोन पेयर या डीलोकलाइजेशन ऑफ निगेटिव चार्ज, तीनों ही सही हैं। Hence correct answer is D. Resonance में नेगेटिव चार्ज भी इन्वॉल्व होता है, पाई बॉन्ड भी, लोन पेयर भी, so correct answer D. Next question, the compound which is not resonance stabilized. देखो यहां पाई सिग्मा क्लोरीन के पास लोन पेयर, इसमें तो Resonance है, pi sigma pi, pi sigma negative charge, यहां पर भी Resonance है, ठीक है ना। यहां पर देखिए Pi sigma lone pair, lone pair sigma pi, यहां पर भी कॉन्जुगेशन है और जहां कॉन्जुगेशन है वहां Resonance है, ये भी Resonance स्टेबलाइज्ड है। लेकिन अगर इस मॉलिक्यूल में देखें तो pi sigma sigma lone pair, conjugation break हो गया, कॉन्जुगेशन है ही नहीं, और जहां कॉन्जुगेशन नहीं वहां पे Resonance नहीं, और जब Resonance नहीं है तो ये Resonance स्टेबलाइज्ड भी नहीं है। So correct answer is B. ठीक है, ध्यान रखिएगा, जो भी इलेक्ट्रॉन Resonance में पार्टिसिपेट करते हैं उनको हम कहते हैं डीलोकलाइज्ड, क्योंकि वो मूव करते रहते हैं, डीलोकलाइज्ड। और जो Resonance में पार्टिसिपेट नहीं करते उनको हम कहते हैं लोकलाइज्ड। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, polarisation of electron in acrolein में बी रिटन एज। अब एक्रोलिन अगर देखें तो ये मॉलिक्यूल है C H two double bond C H C H double bond O. अब देखिए एक्रोलिन में अगर देखें ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ऑक्सीजन पर पार्शियल नेगेटिव आएगा, कार्बन पर partial positive, because electron will move towards more electronegative atom. तो देखिए कोई मैच कर रहा है क्या, कौन सा मैच कर रहा है? यहाँ पे थोड़ा सा इसको शिफ्ट कर लेते हैं, थोड़ा सा शिफ्ट कर लेते हैं, ये यहाँ पे है जबकि ये होना चाहिए था यहाँ पे ऐसा, ये सी डबल बॉन्ड ओ ऐसा, तो इस पे पार्शियल नेगेटिव और कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अब देखो पहले हमने Resonance देखा, फिर हमने Resonance की कंडीशन देखी कि कहां पर Resonance होगा। अब जब रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हम बना रहे हैं तो जरूरी नहीं है कि जितने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हमने बनाए हैं वो सभी सही बने। तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर करेक्ट बने हैं या इनकरेक्ट बने हैं, इनके लिए हमारे पास कुछ गाइडलाइंस हैं, कुछ रूल्स हैं, उन रूल्स को फॉलो करते हुए हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाते हैं। ठीक है, तो चलिए एक एक करके देखते हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाते समय हमें किन रूल्स को फॉलो करना है। फर्स्ट देखिए रूल वन, देखिए जितने भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होने चाहिए वो वैलिड लुईस स्ट्रक्चर होना चाहिए। वैलिड लुईस स्ट्रक्चर होना चाहिए, इसका मतलब ये है कि कोई भी ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं होना चाहिए जिसमें सेकेंड पीरियड का जो एलिमेंट है वो चार से ज्यादा बॉन्ड बना ले, उसके आउटर मोस्ट शेल में कभी भी आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं होने चाहिए। तो लिखिए rule one, all resonating structure, all resonating structure must be bonafide. Bonafide means valid, valid Lewis structure. All resonating structure must be bonafide means valid Lewis structure. अब इसका मीनिंग क्या है? Bonafide, bonafide means valid, valid Lewis structure मतलब लुईस फॉर्मूला को फॉलो करना चाहिए। लुईस थ्योरी क्या कहती है कि सेकेंड पीरियड की जो एलिमेंट है वो मैक्सिमम चार बॉन्ड बना सकते हैं, उनके आउटरमोस्ट शेल में मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। तो लिख लीजिएगा, second period element, for example carbon, carbon, nitrogen, oxygen can form maximum four bond, maximum four bond. कभी भी इनका ऑक्टेट एक्सपांड नहीं हो सकता है, ठीक है ना। Maximum four bond and can have maximum eight electron in outermost shell. Outermost shell में मैक्सिमम वैलेंस शेल में मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, ठीक है ना। Maximum eight electron in outermost shell और इन वैलेंस शेल। अब जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, मैंने आपको बताया कि जहां पर कॉन्जुगेशन होगा वहां पर Resonance होगा। अब कुछ लोग आ गए ये कहते हुए कि सर यहां पर देखिए इस मॉलिक्यूल में pi sigma positive charge and pi sigma positive charge इस कंडीशन ऑफ कॉन्जुगेशन आपने बताया था, pi bond sigma bond positive charge है तो कॉन्जुगेशन होगा, और कॉन्जुगेशन है तो यहां Resonance होना चाहिए या नहीं? बोलो मित्रों, होना चाहिए या नहीं? आप कहेंगे बिल्कुल होना चाहिए सर, और आपने करा भी दिया। और जब Resonance कराया आपने कहा सर देखो ये बन गया नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, बट प्रॉब्लम ये है कि ये जो आपने बनाया है ये तो वैलिड है ही नहीं, ये हो गया इनवैलिड रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। क्यों इनवैलिड हो गया? क्योंकि यहां पे नाइट्रोजन ने पांच बॉन्ड बना लिए, नाइट्रोजन पांच बॉन्ड बना लिया, यहां पर आउटर मोस्ट शेल में टेन इलेक्ट्रॉन हो गए, नाइट्रोजन पांच बॉन्ड बना ही नहीं सकता, इसका मतलब ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आपने गलत बनाया है। इसका मतलब इस मॉलिक्यूल का कोई दूसरा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा ही नहीं, और जब दूसरा रेजोनेटिंग एक से ज्यादा स्ट्रक्चर बने नहीं तो इस मॉलिक्यूल में Resonance नहीं है। तो ध्यान रखना है, Resonance देखते समय हमें यह देखना है कि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाना है, ऐसे नहीं कुछ भी बना दिया, वैलिड स्ट्रक्चर बनाने हैं, ठीक है। अब देखो, अगर यही थर्ड पीरियड का एलिमेंट होता, अगर यही एक थर्ड पीरियड का एलिमेंट होता C H two double bond C H, अगर यही P M E three positive होता, एम ई मतलब मिथाइल। अब यहां पर आप कहेंगे सर देखिए कॉन्जुगेशन है, आप कहेंगे सर बिल्कुल पाई सिग्मा पॉजिटिव चार्ज, अच्छा कॉन्जुगेशन है तो Resonance करा दो, और Resonance कराया तो ये C H two double bond C H two positive आ गया यहाँ पे, C H double bond P और एम ई थ्री मतलब मिथाइल, तीन मिथाइल। क्या ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर वैलिड है? बिल्कुल वैलिड है, क्योंकि फास्फोरस अगर देखें तो थर्ड पीरियड का एलिमेंट है और फास्फोरस फाइव बॉन्ड बना सकता है, वो अपना ऑक्टेट एक्सपांड कर सकता है due to availability of d orbital. बहुत फेमस क्वेश्चन भी है ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक में आपने पढ़ा होगा कि PCl5 बनता है, NCl5 नहीं बनता, due to unavailability of vacant d orbital. तो यहां पर फास्फोरस तो पांच बॉन्ड बना सकता है, नाइट्रोजन पांच बॉन्ड नहीं बना सकता, तो इस रूल को ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नोट कीजिए रूल वन, फिर आगे चलते हैं और एग्जांपल ले लें। चलो और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे C H two double bond C H N double bond O, O negative, nitrogen पर पॉजिटिव, ऑक्सीजन पर निगेटिव। अब कुछ लोगों ने कहा कि सर देखो पाई सिग्मा पॉजिटिव आ गया ना, हमने कहा हाँ ठीक है। बोले Resonance करा देंगे सर, हमने कहा कराओ देखो, करा कर देखो बेटा, क्योंकि करने से ही तो होगा। तो ये C H two positive, C H double bond N आ गया यहाँ पे, ये डबल बॉन्ड ओ पहले ही था और ओ निगेटिव। अब बताओ क्या ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, क्या ये दोनों एक दूसरे के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं? नहीं। क्यों? क्योंकि सर ये वाला तो इनवैलिड हो गया, ये इनवैलिड, ये आपने सही नहीं बनाया है, तो ये दोनों एक दूसरे के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं है, ये दोनों एक दूसरे के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं है। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर वो होने चाहिए जो मैक्सिमम नाइट्रोजन जैसा एलिमेंट फोर बॉन्ड ना बनाए। क्या इस मॉलिक्यूल में Resonance है? तो यस, अगर ये इधर चला जाए और ये ऑक्सीजन इधर चला जाए तो अब देखो जरा, C H two positive C H double bond N O negative और ये ओ निगेटिव। यहां पर कोई भी नाइट्रोजन ऐसा नहीं है और जो पॉजिटिव चार्ज था वो अभी भी इस पे प्रेजेंट है। तो अब ये दोनों स्ट्रक्चर तो वैलिड हैं क्योंकि यहां पर नाइट्रोजन मैक्सिमम फोर बॉन्ड बना रहा है, लेकिन ये वाला स्ट्रक्चर इनवैलिड है क्योंकि यहां पे नाइट्रोजन ने पांच बॉन्ड बना लिए। चलिए तो आगे चलते हैं। Rule one, rule two, next rule. देखिए आप किसी भी मॉलिक्यूल के कितने ही रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर क्यों ना बनाएं, उनमें total number of unpaired electron same होना चाहिए। तो नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, all resonating structure, all resonating structure must have equal number of, equal number of unpaired electron, unpaired electron same होने चाहिए। कभी भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन डिफरेंट नहीं होंगे। जैसे एग्जांपल लेते हैं, C H two double bond C H, C H double bond C H two. अब किसी ने कहा सर इस मॉलिक्यूल में Resonance है, बोला देखो सर हमने ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाया है, ये, ये C H two double bond C H, C H, एक फ्री वैलेंसी यहाँ और एक फ्री वैलेंसी यहाँ और एक फ्री वैलेंसी यहाँ। तो क्या ये दोनों एक दूसरे के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है? नहीं, क्योंकि यहां पर कोई भी इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड नहीं है, सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हैं। यहाँ पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो, जबकि यहां पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गए टू। तो ये दोनों एक दूसरे के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं है। Resonating structure must have equal number of unpaired electron. Next rule देखिए, रूल थ्री। जब भी हम Resonance बनाएंगे कभी भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स में एटम की पोजीशन चेंज नहीं होती। अगर एटम की पोजीशन चेंज हो जाए तो फिर वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं है। तो लिख सकते हैं resonating structure, resonating structures must have same connectivity of atom. इसका मतलब ये हुआ, आसान भाषा में ये है, position of atom must not change, position of atom must not change. अगर एटम की पोजीशन चेंज हो जाए तो फिर वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं है। ठीक है, जैसे अगर हमारे पास एक मॉलिक्यूल है C H two negative C H double bond O, अब यहां पे अगर हम इलेक्ट्रॉन को यहां ले जाएं और इस इलेक्ट्रॉन को यहां ले जाएं तो एक नया स्ट्रक्चर बना C H two double bond C H O negative. अगर ऐसा ही एक और काम किया जाए, देखिए ये C H two H C H double bond O है। अब अगर यहां पे, अगर यहां पे ये वाला आइटम यहां शिफ्ट होता है, ये वाला आइटम यहां शिफ्ट होता है, अब जो नया स्ट्रक्चर बनेगा C H two double bond C H और ओ और एच यहां पे आ गया। क्वेश्चन है कि क्या ये दोनों एक दूसरे के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं? नहीं, क्योंकि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में एटम की पोजीशन चेंज नहीं होनी चाहिए। यहां हाइड्रोजन एटम की पोजीशन चेंज हो गई, और अगर एटम की पोजीशन चेंज हो गई तो वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं होंगे, रादर ये टाटोमर होते हैं, रादर ये टाटोमर है, ये हो जाएंगे टाटोमर। नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखिए रूल फोर। अब देखिए जब भी आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना रहेंगे तो जितने भी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे उनमें निगेटिव चार्ज, लोन पेयर और पाई बॉन्ड, इन तीनों का सम जो होगा वो इक्वल होगा। Sum of, sum of negative charge, sum of negative charge, lone pair, sum of negative charge, lone pair and pi bond, pi bond is equal in all resonating structure, in all resonating structure. ठीक है। और एक लास्ट रूल फाइव, आपको कभी भी कोई ऐसा स्ट्रक्चर नहीं बनाना है जिसमें मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम का ऑक्टेट भी इनकम्प्लीट हो और उस पर पॉजिटिव चार्ज भी हो। इसका मतलब ये नहीं होता कि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पर पॉजिटिव चार्ज नहीं आता, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर पॉजिटिव चार्ज आ सकता है, पर कब? जब ऑक्टेट कंप्लीट हो। कब नहीं आएगा? जब ऑक्टेट इनकम्प्लीट हो। तो लिखिएगा resonating structure, resonating structure having positive charge, positive charge on more electronegative atom, more electronegative atom with incomplete octet is invalid. ठीक है, जैसे अगर आपसे पूछा जाए C H two double bond C H, C H two positive C H double bond O, क्या इस मॉलिक्यूल में Resonance है? अब आपने कहा कि सर आपने बताया था कि pi sigma positive charge conjugation है और कॉन्जुगेशन है तो Resonance है, और हमने ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना दिया, कैसा कि ये C H two double bond C H और O, और O ने इलेक्ट्रॉन दिया तो पॉजिटिव चार्ज आ गया और दो लोन पेयर। तो अब ये वाला जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है ये इनवैलिड है। क्या रीजन है सर, क्यों इनवैलिड है? <laughs> क्योंकि यहां पे मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पर तीन चीजें एक साथ नहीं हो सकती, more electronegative atom, positive charge and incomplete octet. अगर लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव कार्बन होता, कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज हो सकता है, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है, भले उसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, but more electronegative atom, positive charge और इनकम्प्लीट ऑक्टेट, ये इनवैलिड हो गया। यहां पर इसके पास सिक्स इलेक्ट्रॉन ही है। तो क्या सर कभी भी ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज आ ही नहीं सकता? नहीं, ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आ सकता है, जैसे C H two positive, C H two positive, O, C H three, oxygen पे लोन पेयर। अब यहां पे पाई, यहां पर देखिए पॉजिटिव चार्ज के बगल में लोन पेयर, Resonance होगा, और अगर Resonance होगा तो यहां पर ये बन गया C H two double bond O C H three. Sir यहां पर भी तो ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आया, लेकिन अभी ऑक्टेट कंप्लीट है, अभी एट इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे, तीन बॉन्ड और एक लोन पेयर, आठ इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे छह ही इलेक्ट्रॉन थे, तो ये इनवैलिड है, लेकिन नीचे वाला वैलिड है। ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं है, लेकिन ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। तो रूल्स लिखिए और फिर इन्हीं पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस करते हैं।
जैसे देखिए, which of the following statement regarding resonance is not correct? The different resonating structure of a molecule have fixed arrangement of atom nuclei. बिल्कुल सही है, एटम की पोजीशन कभी भी चेंज नहीं होता, एटॉमिक न्यूक्लियाई चेंज नहीं होता, तो हमें नॉट करेक्ट ढूंढना था। The different resonating structure different in arrangement of electron, बिल्कुल सही है, अरेंजमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन डिफरेंट होता है। नेक्स्ट देखिए, the hybrid structure has equal contribution from all the resonating structure always, गलत है ये। जो ज्यादा स्टेबल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होंगी हाइब्रिड में उनका कंट्रीब्यूशन ज्यादा होगा। अगर दोनों इक्वली स्टेबल है केवल उसी केस में इक्वल कंट्रीब्यूशन होता है। जैसे बेंजीन में दोनों इक्वली स्टेबल हैं, दोनों का इक्वल कंट्रीब्यूशन है। लेकिन अगर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इक्वली स्टेबल नहीं है तो जो ज्यादा स्टेबल होगा उसका कंट्रीब्यूशन ज्यादा होगा। तो ये गलत स्टेटमेंट है और इसीलिए correct answer C. None of the individual resonating structure explain all the characteristic of a molecule. Yes, that's why we need require resonance, क्योंकि एक सिंगल स्ट्रक्चर से सारी प्रॉपर्टी एक्सप्लेन नहीं हो पाती है। Which of the following is not acceptable resonating structure? यहां पर देखिए नाइट्रोजन फोर बॉन्ड बना रहा है, एक्सेप्टेबल है। यहां पर भी नाइट्रोजन फोर बॉन्ड बना रहा है, एक्सेप्टेबल है। लेकिन नाइट्रोजन पांच बॉन्ड बना ले, ये एक्सेप्टेबल नहीं है, ये इनवैलिड हो गया, ये इनवैलिड हो गया क्योंकि नाइट्रोजन ने पांच बॉन्ड बनाए हैं। Correct answer B. Which of the following is not permissible? Again simple question, कहीं पर भी अगर नाइट्रोजन पांच बॉन्ड बना लेता है तो वो इनवैलिड होगा। कोई दिख रहा है आपको? यस सर, यहां पर नाइट्रोजन ने पांच बॉन्ड बनाया है और इसलिए ये इनवैलिड है, तो correct answer is C. Next देखिए, among the among the set which represent resonating structure. देखिए यहां पे हाइड्रोजन कार्बन से जुड़ा है, अब हाइड्रोजन ऑक्सीजन से जुड़ा है, एटम की पोजीशन चेंज हो गई, ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं है। यहां पर देखिए hydrogen oxygen carbon nitrogen connectivity same है, केवल ये इलेक्ट्रॉन इधर गया और ये इधर चला गया, तो ये दोनों एक दूसरे के रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं। करेक्ट आंसर इज बी। यहां पर देखिए पहले हाइड्रोजन कार्बन नाइट्रोजन ऑक्सीजन, पहले नाइट्रोजन से जुड़ा था, अब ऑक्सीजन कार्बन से जुड़ा है, तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं है। यहाँ पे hydrogen oxygen carbon nitrogen, hydrogen पहले ऑक्सीजन से जुड़ा था, अब हाइड्रोजन नाइट्रोजन से जुड़ा है, तो ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं है, क्योंकि रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में एटम्स की कनेक्टिविटी चेंज नहीं होनी चाहिए।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं, the most unlikely representation of paranitrophenoxide. बिल्कुल आसान ये वाला होगा क्योंकि यहां नाइट्रोजन ने फाइव बॉन्ड बना लिया है और नाइट्रोजन फाइव बॉन्ड नहीं बना सकता, तो ये मोस्ट अनलाइक रिप्रेजेंटेशन है। अब एक बार हमने, मैंने कहा था Resonance पढ़ेंगे, Resonance Energy पढ़ा, उसकी कंडीशन पढ़ा कि कहां Resonance होगा कहां नहीं होगा। फिर हमने देखा कौन से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर वैलिड होंगे कौन से इनवैलिड होंगे, और अब हम लास्ट में आ चुके हैं स्टेबिलिटी ऑफ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, कि अगर एक मॉलिक्यूल के एक से ज्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेंगे तो कौन से ज्यादा स्टेबल होंगे कौन से कम होंगे। तो again we are guided by some rules, उन रूल्स से हम फायदा डिफाइन कर लेंगे कि कौन से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल हैं। देखिए रूल वन, देखिए कोई भी ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जिसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम का ऑक्टेट कंप्लीट है वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल होगा। लिखिए resonating structure, resonating structure, resonating structure with resonating structure having, having maximum number of atoms with complete octet are more stable. ऐसे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जिसमें ज्यादा से ज्यादा एटम का ऑक्टेट कंप्लीट हो वो कंपैरेटिवली ज्यादा स्टेबल होते हैं। जैसे एग्जांपल के थ्रू समझते हैं, C H two positive O H, इसमें Resonance है, बिल्कुल Resonance है, नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा, ये इलेक्ट्रॉन इधर गया तो ये बन गया C H two double bond O H और ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज। नाउ क्वेश्चन इज, इन दोनों में से ज्यादा स्टेबल कौन सा है? तो यहां पर देखो इस ऑक्सीजन ने दो लोन पेयर और दो बॉन्ड बनाए हैं, आठ इलेक्ट्रॉन, लेकिन इस कार्बन ने तीन बॉन्ड बनाए हैं, दो हाइड्रोजन के साथ एक ऑक्सीजन के साथ, तो यहाँ पे सिक्स इलेक्ट्रॉन। यहां पर देखिए कार्बन दो बॉन्ड बना रहा है ऑक्सीजन के साथ और दो बना रहा है हाइड्रोजन के साथ, एट इलेक्ट्रॉन। यहां पर देखिए तो तीन बॉन्ड और एक लोन पेयर, एट इलेक्ट्रॉन। तो अब इन दोनों में से कौन सा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ऐसा है जिसमें ज्यादा एटम के ऑक्टेट कंप्लीट हैं? सेकंड वाला, सो वन और टू में टू ज्यादा स्टेबल है। तो आप कहेंगे सर ये तो बड़ा टीडियस प्रोसेस है कि पहले एटम देखो फिर उनका ऑक्टेट देखो, कोई आसान तरीका हो सकता है क्या? यस, बिल्कुल आसान तरीका है।
वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जिसमें ज्यादा पाई बॉन्ड होंगे बाय डिफॉल्ट उसमें ऐसे एटम भी ज्यादा होंगे जिनके ऑक्टेट कंप्लीट है। तो अगली बार से सिर्फ पाई बॉन्ड काउंट कर लीजिएगा। तो यहां पे हम लिख सकते हैं रेजोनेट, इसी रूल को लिख सकते हैं ऐसा, resonating structure, resonating structure having more number of pi bond is more stable, is more stable. बिल्कुल आसान। जैसे यहां पर देखिए, नाइट्रोजन के पास लोन पेयर, कार्बन के पास पॉजिटिव। अब इन दोनों में इसमें Resonance है, बिल्कुल है, लोन पेयर इधर गया और जो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना वो N और यहां पे आ गया positive charge. Now question is one और टू में ज्यादा स्टेबल कौन सा है? तो देखिए जरा, यहां पर एक भी पाई बॉन्ड नहीं है, यहां पर एक पाई बॉन्ड है, तो again two is more stable than one. बिल्कुल आसान सा रूल है, जहां पर पाई बॉन्ड ज्यादा वहां पर स्टेबिलिटी ज्यादा। ठीक है, नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं। रूल टू, देखिए अगर एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ऐसा है जो न्यूट्रल है और दूसरा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है जो चार्ज्ड है, तो न्यूट्रल और चार्ज्ड में न्यूट्रल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कंपैरेटिवली ज्यादा स्टेबल होगा। रूल टू लिख लीजिए, neutral resonating structure is more stable than charged. जैसे CH2 double bond CH, CH double bond O, ये वाला न्यूट्रल है और इसमें जब Resonance हुआ तो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कैसा बना, CH2 positive CH double bond CH O negative. तो अब ये न्यूट्रल है और ये चार्ज्ड है, तो कौन सा ज़्यादा स्टेबल होगा? आप कहेंगे सर न्यूट्रल वाला ज़्यादा स्टेबल है, तो one is more stable than two. कुछ लोगों ने कहा कि सर पहले रूल से भी पता लगा सकते हैं, यहाँ पर दो पाई बॉन्ड है और यहाँ पर एक ही पाई बॉन्ड है, तो जिसमें पाई बॉन्ड ज़्यादा होंगे वो ज़्यादा स्टेबल होगा, so one is more stable than two. चलिए और एग्जाम्पल लेते हैं।
जैसे इस मॉलिक्यूल में Resonance है या नहीं, तो pi sigma lone pair, yes resonance है। अब Resonance है तो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर भी बनेगा। अब देखिए जो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना, C H two negative C H double bond O C H three, और ऑक्सीजन के पास लोन पेयर था, लोन पेयर दिया, पॉजिटिव चार्ज आ गया। नाउ क्वेश्चन इज कि सर इन दोनों में ज्यादा स्टेबल कौन सा है? तो देखिए यार, अब देखो इसमें नंबर ऑफ पाई बॉन्ड तो दोनों में इक्वल है, अब कैसे कंपेयर करें? तो यहां पर हमें जरूरत पड़ेगी रूल टू की, जहां पर मॉलिक्यूल न्यूट्रल होगा और अगर एक चार्ज्ड है तो neutral is always more stable than charged. तो इन दोनों में अगर ये वन है और ये टू है तो बताइए जरा ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा? तो two, one is more stable than two because one is neutral and second is charged. देखिए रूल टू, फिर आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखिए रूल थ्री। रूल थ्री जो है वो तब लगता है अगर मॉलिक्यूल चार्ज्ड है, ठीक है ना। तो पहले हम देखेंगे charge on atom, charge on atom. ध्यान दीजिए, चार्ज ऑन एटम में क्या देखेंगे? Negative charge, negative charge is more stable on more electronegative atom. और जो पॉजिटिव चार्ज होगा तो क्या ध्यान रखना है, positive charge on less electronegative atom. क्या देखना है? नेगेटिव चार्ज, वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। सबसे पहले तो आप पाई बॉन्ड देखिए, फिर न्यूट्रल चार्ज देख लीजिए। अगर दोनों चार्ज हैं तो वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ज्यादा स्टेबल होंगे जहां पे negative charge more electronegative atom पे होगा। फिर रूल फोर और आखिरी में आप देखेंगे distance between charges, distance between charge ये आप लास्ट में देखेंगे। और यहां पर देखेंगे कि जो अपोजिट चार्ज हैं, पॉजिटिव और negative charge, opposite charge minimum distance पे होने चाहिए, और जो सिमिलर चार्ज हैं वो मैक्सिमम डिस्टेंस पे। Similar charge मैक्सिमम डिस्टेंस पे। जैसे अगर एक पॉजिटिव और नेगेटिव है तो ये दोनों पास पास होने चाहिए। अगर एक नेगेटिव है, एक वैकेंट ऑर्बिटल है, तो ये पास होना चाहिए। लेकिन दो पॉजिटिव चार्ज कभी भी आसपास नहीं आने चाहिए, दो निगेटिव कभी भी आसपास नहीं होने चाहिए, निगेटिव के पास लोन पेयर नहीं होना चाहिए या पॉजिटिव के पास वैकेंट ऑर्बिटल नहीं होने चाहिए, क्योंकि उनका बिहेवियर सिमिलर है। और अगर ऐसा होता है तो वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बहुत अनस्टेबल होंगे। ध्यान रखिएगा, opposite charge minimum distance, similar charge maximum distance. अब कितने एग्जांपल हो गए थे यार? तो अभी हमने वन टू थ्री फोर एग्जांपल देख लिए। कुछ और एग्जांपल देखते हैं, जैसे फाइव। अगर हमारे पास C H two negative C H double bond O है, क्वेश्चन है इस मॉलिक्यूल में Resonance है या नहीं, तो यस यार Resonance तो है, पाई सिग्मा नेगेटिव। और अगर Resonance है तो एक नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा। कैसा बनाइए, C H two double bond C H O negative. इन दोनों में ही देखिए number of pi bond same है, दोनों ही चार्ज्ड हैं, तो फिर ज़्यादा स्टेबल कौन सा होगा, जिसमें नेगेटिव चार्ज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पर है। तो यहाँ पर नेगेटिव चार्ज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव में है, तो वन और टू में टू की स्टेबिलिटी वन से ज़्यादा होगी, because negative charge oxygen पर ज़्यादा स्टेबल होगा। ठीक है, चलिए नोट कीजिए, फिर कुछ और एग्जांपल लेते हैं। नेक्स्ट देखिए, जैसे C S three C double bond O O negative, यहां पर भी Resonance है, और अगर यहां Resonance कराते हैं तो अब ये इधर गया, ये इधर गया, ये बन गया C S three C O negative double bond O. यहां पर दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आइडेंटिकल हैं, तो वन और टू दोनों पर सेम एटम पे सेम चार्ज है, तो यहां स्टेबिलिटी इक्वल है। ठीक है, और एग्जांपल लेते हैं, जैसे C S two double bond C H C double bond O O C S three, क्या इस मॉलिक्यूल में Resonance है? तो यस, दो साइड से कॉन्जुगेशन है, pi sigma pi pi sigma lone pair. और अगर कॉन्जुगेशन है, ये इधर गया, ये इधर गया, तो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन जाएगा C H two positive C H double bond C O negative O C S three, एक तो ये बना। अच्छा, एक पॉसिबिलिटी और है। कैसी पॉसिबिलिटी सर? अगर ये लोन पेयर इधर जाता और ये नेगेटिव ये इधर जाता तो अब जो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनता वो C H two double bond C H O negative double bond O C S three, oxygen के पास lone pair. Now question is, इन तीनों में ज्यादा स्टेबल कौन सा है? वन टू थ्री, इन तीनों में स्टेबल सबसे ज्यादा कौन सा है? तो यार सबसे पहले तो देखेंगे न्यूट्रल चार्ज, तो इन तीनों में से सबसे पहले तो पाई बॉन्ड देख लीजिए। जब पाई बॉन्ड देखेंगे, यहां पर दो पाई बॉन्ड, इस पर भी दो पाई बॉन्ड, इस पे एक पाई बॉन्ड। जहां पाई बॉन्ड ज्यादा स्टेबिलिटी ज्यादा। तो एक बात तो क्लियर है कि वन और थ्री की स्टेबिलिटी टू से ज्यादा है तो टू मिनिमम हो गया। वन और थ्री में वन वाला न्यूट्रल है, थ्री वाला चार्ज्ड है, इसलिए करेक्ट सीक्वेंस वन थ्री टू हो जाएगा। चलिए कुछ और एग्जांपल लेते हैं। जैसे अगर C H two negative C triple bond N है और इस पे Resonance होता है, ये इलेक्ट्रॉन इधर गया, ये इलेक्ट्रॉन इधर गया, ये बन गया C H two double bond C double bond N, N पे नेगेटिव, नाइट्रोजन पे लोन पेयर। अब इन दोनों में number of pi bond equal है, दोनों में दो दो पाई बॉन्ड, लेकिन यहां पर नेगेटिव चार्ज कार्बन पर था, यहां पर नाइट्रोजन पर है, और इसलिए टू की स्टेबिलिटी वन से ज्यादा होगी। नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं। एक और एग्जांपल देखते हैं इसी का। जैसे अगर हमारे पास C H two double bond N double bond N इस नाइट्रोजन पर पॉजिटिव और इस नाइट्रोजन पर निगेटिव है। अब देखिए अगर यहां पर ये इलेक्ट्रॉन यहां जाए तो ये इलेक्ट्रॉन यहां जाएगा, राइट। और अगर ऐसा हुआ तो देखो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कैसा बनेगा। नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ऐसा बनेगा कि अब इस सी एच टू पर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज और एन ट्रिपल बॉन्ड एन और नाइट्रोजन पे पॉजिटिव, ये बन गया। कैसे? जब ये इधर गया और तो ये वाला बॉन्ड इधर चला गया, ये बन गया ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। अब यार यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी और है। क्या पॉसिबिलिटी है सर? अगर ये वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ चला जाए, अब जो नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा C H two positive N double bond N, इस नाइट्रोजन पर निगेटिव, ये बन गया। अच्छा सर एक पॉसिबिलिटी और थी, कौन सी? अगर ये वाला इलेक्ट्रॉन यहां चला जाए तो ये बन जाएगा C H two negative N double bond N और ये पॉजिटिव। ये चार रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बने, one two three four. Now question is, इन चारों में सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा है? तो यार आप सबसे पहले देखिए नंबर ऑफ पाई बॉन्ड, यहां पर कितने पाई बॉन्ड, नाइन्थ एग्जांपल है, यहां पे कितने पाई बॉन्ड, दो, यहां पर भी दो, इन दोनों में एक एक। इसका मतलब तो ये है हुआ कि वन और टू की स्टेबिलिटी थ्री और फोर से ज्यादा है। नाउ क्वेश्चन इज वन और टू में ज्यादा कौन? यहां पर नेगेटिव चार्ज नाइट्रोजन पे है, यहां पे कार्बन पे, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव पे नेगेटिव चार्ज ज्यादा स्टेबल होगा, तो one more stable than two. Three और फोर में पाई बॉन्ड इक्वल है, यहां पर नेगेटिव चार्ज नाइट्रोजन पे है, यहां पे कार्बन पे, यहां पर कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज, यहां पे नाइट्रोजन पर, तो negative charge more electronegative atom पर ज्यादा स्टेबल होता है, तो one two three four. In fact fourth वाला तो हाईली अनस्टेबल है, उसका रीजन ये है कि नाइट्रोजन जैसे मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पर पॉजिटिव चार्ज भी आया है और अभी इसका ऑक्टेट भी इनकम्प्लीट है, तो फोर इज हाईली अनस्टेबल। तो इट्स ऑल अबाउट Resonance. पहले हमने Resonance की कंडीशन देखा, पहले Resonance क्या होता है देखा, फिर कंडीशन देखा कि कहाँ Resonance होगा कहाँ नहीं होगा, क्योंकि आपका क्वेश्चन होता है सर हमें कैसे पता चलेगा, यार कॉन्जुगेशन देख के पता चलेगा। फिर एक सवाल उठता है कि सर जो हमने रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाए हैं वो सही बने हैं गलत, तो उसके लिए rules for writing resonating structure देखें। फिर आपका सवाल था कि सर क्या सभी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इक्वली स्टेबल बनेंगे या कुछ ज्यादा या कम, तो उसके लिए हमने कुछ रूल्स देखे that how we decide stability of resonating structure. और अब इसी पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस हो जाएं और फिर आज का लेक्चर खत्म करते हैं। Which of the following resonating structure of one methoxy one three butadiene is least stable? यार यहां पे दो पाई बॉन्ड, यहां पर दो पाई बॉन्ड, यहां पर एक पाई बॉन्ड और यहां पर भी एक पाई बॉन्ड। इसका मतलब तो ये हुआ ये दोनों ज्यादा स्टेबल, ये दोनों कंपेरेटिवली लेस स्टेबल। लेकिन इन दोनों में अब देखिए यहां पे ये है नेगेटिव चार्ज है ना, ये नेगेटिव चार्ज, इस पे नेगेटिव चार्ज और यहां पे लोन पेयर। मैंने आपको बताया था कि नेगेटिव चार्ज लोन पेयर का बिहेवियर भी नेगेटिव चार्ज ऐसा होता है। नेगेटिव चार्ज के बगल में वैकेंट ऑर्बिटल ज्यादा स्टेबल होती है और लोन पेयर के बगल में पॉजिटिव चार्ज ज्यादा स्टेबल होता है। लेकिन यहाँ पे लोन पेयर के बगल में नेगेटिव आ गया तो ये सिमिलर चार्ज पास पास आ गए, तो ये हाई अनस्टेबल या लीस्ट स्टेबल हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर इज डी।
Which of the following is least stable resonating structure? यहां पर एक पाई बॉन्ड, पहले पाई बॉन्ड देखिए, एक पाई बॉन्ड, एक पाई बॉन्ड, और इसमें तो एक भी पाई बॉन्ड नहीं है। तो जहां पे ज्यादा पाई बॉन्ड होंगे उनकी स्टेबिलिटी ज्यादा, तो ये हो जाएगा लीस्ट स्टेबल। सीधा आंसर आ गया नंबर ऑफ पाई बॉन्ड देख करके। The stability order of the following species, देखिए यहां पर निगेटिव चार्ज है सल्फर पर और ऑक्सीजन पर। लार्ज एनायन पर निगेटिव चार्ज सबसे ज्यादा स्टेबल होता है। So negative charge is more stable on sulphur than oxygen and then nitrogen. तो यहां पे सल्फर और ऑक्सीजन यानी मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पर नेगेटिव चार्ज है, तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी तो वन की ही होगी। यहां पर देखिए नेगेटिव चार्ज सल्फर नाइट्रोजन पर है और यहां नाइट्रोजन ऑक्सीजन पर, तो one then two and then three, negative charge ज्यादा स्टेबल है, पहले सल्फर पर, फिर ऑक्सीजन पर, फिर नाइट्रोजन पर, तो करेक्ट सीक्वेंस हो गया one two three. Next next question देखिए, which of the following resonating structure, ये तो हो गया, डिफरेंट है क्या? नहीं, सेम ही है क्या? लीस्ट स्टेबल, ठीक है, ये तो कर दिया। यहां पर देखिए among the following least stable resonating structure, यहां पे नाइट्रोजन फोर बॉन्ड बना रहा है, ठीक बात। यहां पर भी नाइट्रोजन फोर बॉन्ड बना रहा है, क्योंकि अगर कहीं पर नाइट्रोजन ने फाइव बॉन्ड बनाया तो वो तो हाईली अनस्टेबल इनवैलिड हो जाएगा। यार ये तो सही हो गया, फोर बॉन्ड बना रहा है, कोई भी इनवैलिड तो नहीं है। अब पाई बॉन्ड कैलकुलेट कर लेते हैं। यहां पर देखो दो पाई बॉन्ड, यहां पर भी दो पाई बॉन्ड, यहां पर भी दो पाई बॉन्ड और यहां पर भी पाई बॉन्ड, तो ना तो कोई इनवैलिड है, पाई बॉन्ड भी सबके पास इक्वल है। तो अब चार्ज ऑन एटम देखते हैं। यहां पर नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन पे, यहां पर यार समझ में आ तो रहा है वैसे, बहुत आसानी से दिख रहा है, चार्ज ऑन एटम ऑक्सीजन पर, ऑक्सीजन पर, ऑक्सीजन पर, ऑक्सीजन पर, सब पे ऑक्सीजन पर नेगेटिव नेगेटिव चार्ज है। लेकिन यहां पर पॉजिटिव के बगल में पॉजिटिव आ गया, और आपको पता ही है कि अगर पॉजिटिव के बगल में पॉजिटिव आ गया तो ये हाईली अनस्टेबल हो जाएगा। तो correct answer A. The correct order, stability order अभी हमने देखा था, सबसे ज्यादा वन, ये क्वेश्चन ही किया था, सबसे ज्यादा one, more number of pi bond, फिर थ्री, नंबर ऑफ पाई बॉन्ड ज्यादा है, नेगेटिव चार्ज नाइट्रोजन पर, यहां पर कार्बन पर, फिर टू, नाइट्रोजन पर निगेटिव चार्ज, यहां पर नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज, वन थ्री टू और लीस्ट स्टेबल हो जाएगा four, one three two four. So correct answer is B. So thank you very much, it's all about resonance. Next class में डिस्कस करेंगे एरोमेटिसिटी, तो मिलते हैं आपसे जल्दी ही। Thank you very much, आज के लिए इतना ही, बाकी बातें नेक्स्ट क्लास में।